यात्रा चाहे सड़क द्वारा हो, हवाई हो या ट्रेन द्वारा, हर शहर के आगमन की एक पहचान होती है। यूरोप में ऐतिहासिक इमारत, कैसल या किसी भी हेरिटेज निशानी से शहर की पहचान होती है। हमारे यहाँ भी ऐसी परंपरा है। कानपुर से फर्रुखाबाद ट्रेन सफर में खुदागंज के पहले काली नदी पर बने रेलवे ब्रिज क्रॉस करते समय एक टूटे फूटे पुराने ब्रिज स्तंभ की ओर ध्यान खींच जाता है। इसे देखकर अंदाज लग जाता है कि फर्रुखाबाद आने ही वाला है। जिझासा वश इस व्रिज स्तंभ के बारे में जानने की कोशिश की तो पता चला कि यह फर्रुखाबाद में ऐतिहासिक घटनाक्रम का एक महत्वपूर्ण स्तंभ है। शेरशाह सूरी ने अपने समय में इस क्षेत्र में सड़कें सरायों का निर्माण कराया गया था। खुदागंज सराय उनमें से एक है। ऐतिहासिक दृष्टि से बड़ा ही महत्वपूर्ण स्थल है खुदागंज। कभी यहाँ के ताले बड़े मशहूर थे। आर्य समाज के अभिलेखों के अनुसार इस गांव के मालिक फर्रुखाबाद के एक रईस लाला राम स्वरूप खत्री थे, इसीलिए इस गांव का नाम रामस्वरूप नगर पड़ा। उस काल में लड़कियों की पढ़ाई के लिए सामाजिक अभियान चला था। लाला जी तीस हजार रूपा प्रतिवर्ष लड़कियों की पढ़ाई के लिए आर्य समाज के माध्यम से खर्च करते थे। मोहम्मद खान बंगश की मृत्यु के बाद पत्नी बीबी साहिबा की मर्जी से नवाब इमाम खां की नियुक्ति हुई। सफदर जंग ने दिल्ली के बादशाह के कान भर बीबी साहिबा पर एक करोड़ का जुर्माना कराया। रकम अदा न होती देख 17 दिसंबर सन सत्रह सौ उनचास को दस हजार की सेना के राजा नवलराय की देखरेख में खुदागंज के पूरब उत्तर में पड़ाव डाल दिया। नवलराय ने बीबी साहिबा को धोखे से वार्ता के लिए कन्नौज बुला बंदी बना लिया। मुंशी साहब राय ने बड़ी सूझबूझ से बीबी साहिबा को कन्नौज से रिहा करा खुदागंज आकर सांस ली थी। आनन फानन में बीबी साहिबा ने सबकी राय लेकर अहमद खान को नवाब घोषित किया। सन 1750 में अहमद खां और नवलराय की सेनाओं के मध्य युद्ध हुआ। नवलराय मारा गया। इतिहास में यह युद्ध war at khudaganj के नाम से जाना जाता है। अवध नवाब के वजीर खजाना नवाब मेहंदी अली खां ने अपने फर्रुखाबाद प्रवास 1822 से 1837 तक रहकर काली नदी पर एक पुल बनवाया था। नवाब मेहंदी अली खां के बारे में आगे किसी और अंक में बात करेंगे। 2 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को ब्रिगेडियर वालपोल अपनी सेना के साथ फतेहगढ़ में क्रांति कुचलने के लिए कानपुर से चल चुका था। गुरसहायगंज में ब्रिगेडियर सीटन के साथ मिलकर फतेहगढ़ कूच करना था। ब्रिटिश सैनिकों को आगे बढ़ने से रोकने हेतु बागियों ने पुल तोप से उड़ा दिया, क्योंकि उनके 5000 सैनिक काली नदी के उस पार खुदागंज में मोर्चा लिए तैनात थे। अंग्रेजी सेना ने काली नदी पार की। भीषण संघर्ष हुआ। क्रांतिकारियों ने अंग्रेजी सेना को काफी नुकसान पहुंचाया, किंतु अंग्रेजी सेना के वेग के आगे क्रांतिकारी टिक न सके। नवाब मुजफ्फर जंग को फतेहगढ़ छोड़ना पड़ा। फील्ड मार्शल रॉबर्ट को इस जीत के लिए विक्टोरिया क्रॉस प्रदान किया गया था। सन अठारह सौ पचासी में दिल्ली के बादशाह शाह आलम खुदागंज पधारे थे। अपने अगले अंक में हम नवाब मेहंदी अली खां के बारे में बात करेंगे।